मोदी जी हैं तो सब कुछ मुमकिन है। मोदी साहब ने ही ये इवैक्यूएशन शुरू, गंगा मिशन शुरू कराया था, उन्होंने ही वो कंप्लीट किया है। अभी भी हम उनके ही कहे पर और उनके विश्वास पर ही चल रहे हैं और हमें पूरी आशा है, पूरा आश्वासन है कि वो हमारे बच्चों का।
मोदी मो, मतलब मोदी जी के कहने पर यहाँ पर आए हो आप। नमस्कार साथियों, मैं BRAJMOHAN MOURYA और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. साथियों, इस वक्त मैं हूँ JANTAR-MATAR पर। यहाँ पर जो Ukraine से छात्र लौटे हुए थे और Ukraine में जिस छात्र की जान गई थी, कुछ लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं JANTAR-MATAR पर, तो आइए उनसे बात करते हैं क्यों इकट्ठे हुए हैं। सर, क्या संदेश देना चाहते हैं इस प्रोग्राम में?
सर, हमारा संदेश यही है कि जो हमारे बच्चे हैं Ukraine से रिटर्न आए हैं इंडिया में, उनको यहीं इंडिया में ही एडमिशन मिल जाए। हम चाहते हैं कि हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने बच्चों के इवैक्यूएशन के लिए मिशन गंगा को पूरा किया है हमारे मोदी साहब, प्रधानमंत्री मोदी साहब जी ने। तो यहाँ इन बच्चों के फ्यूचर को सेव करने के लिए इन बच्चों को यहीं पर ही एडमिशन दिया जाए। हमारे यहाँ इंडिया में ऑलमोस्ट कोई छः सौ के करीब गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस हैं और एटी थाउजेंड के करीब बच्चे पढ़ते हैं। अगर तीन तीन परसेंट भी बच्चों को डिवाइड किया जाए तो ये सारे बच्चों का इंडिया में ही एडमिशन हो सकता है और ये बच्चे यहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि Ukraine की जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अभी अगर दो से तीन दिन, दो चार दिन के अंदर, दस दिन के अंदर अगर वहाँ वॉर रुक भी जाता है तो उसका हमें आ, हमारे जो बच्चे हैं उनको कोई बेनिफिट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि वहाँ की सिचुएशन अभी तक मतलब कई सालों तक ठीक नहीं हो पाएगी। इससे हमारे बच्चों का फ्यूचर जो है वो ख़तरे में है। हम यही चाहते हैं, हमारी इंडियन गवर्नमेंट से, भारत सरकार से, प्रधानमंत्री मोदी साहब से गुजारिश है, एक हमारी प्रार्थना है कि वो इन बच्चों का एडमिशन यहाँ पर करवा दें।
अभी तक मतलब क्या मैसेज मिला है आपको सरकार की तरफ से?
नहीं, अभी इस तरह की देखिए उन्होंने कहा तो है लेकिन कोई निजी आश्वासन नहीं दिया है और इस, इस चीज़ के लिए कोई अमेंडमेंट भी नहीं हुआ है। हाँ, ये हमारी एक प्रार्थना, एक रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे मोदी साहब एमएनसी में कोई किसी तरह का कोई बदलाव कर दें तो हमारे बच्चों का फ्यूचर सेव हो सकता है। जी
क्या मोदी जी की बात में विश्वास नहीं है? अभी मोदी जी ने घोषणा की थी कि हम Ukraine से जो वापस आ रहे हैं छात्रों को एडमिशन देंगे। अभी आप कह रहे हैं कि और, और
नहीं नहीं, देखिए मोदी जी हैं तो सब कुछ मुमकिन है। मोदी साहब ने ही ये इवैक्यूएशन शुरू, गंगा मिशन शुरू कराया था, उन्होंने ही वो कंप्लीट किया है। अभी भी हम उनके ही कहे पर और उनके विश्वास पर ही चल रहे हैं और हमें पूरी आशा है, पूरा आश्वासन है कि वो हमारे बच्चों का।
मोदी मो, मतलब मोदी जी के कहने पर यहाँ पर आए हो आप।
नहीं, मोदी जी के कहने पर नहीं आए हैं, हम एक एक प्रार्थना लेकर आए हैं। हम जितने भी पेरेंट्स यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, हम एक यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करने आए हैं कि हमारे बच्चों के जो फ्यूचर है उसके बारे में कुछ सोचिए, उन बच्चों का यहाँ पे इंडिया में एडमिशन दिलवाइए जिससे कि ये बच्चे अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकें। जी
जी, आप बहुत अच्छी आवाज़ उठा रहे हैं, होना भी चाहिए। हमारे जो छात्र हैं उनका भविष्य सुनहरा होना चाहिए।
जी जी जी
आज जो मौजूदा हालत है शिक्षा की, उससे कितना संतुष्ट हैं आप?
जी देखिए, मौजूदा हालत तो अगर मैं Ukraine की बात करूं तो वहाँ के हालात तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है।
नहीं, मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, इंडिया में कैसे हालात हैं? शिक्षा सबको बराबर शिक्षा मिल रही है?
इंडिया में शिक्षा तो सबको बराबर, शिक्षा का तो देखो सभी का अधिकार है और सभी को बराबर शिक्षा मिलती है। हमारे जितने भी बच्चे हैं जो Ukraine एमबीबीएस पढ़ने गए थे, ये सारे के सारे बच्चे नीट क्वालिफाइड हैं, नीट का एग्ज़ाम क्लियर करके वहाँ गए थे, ये बच्चे लायबल हैं।
तो कहीं ना कहीं ये सरकार की नाकामी है कि जो संसाधन, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जितने छात्र हैं, जितनी जनसंख्या है भारत की, उसके हिसाब से नहीं खोल पाई सरकार।
देखिए देखिए, ऐसा है, मैं ये किसी की नाकामी की बात नहीं करूंगा। एक चीज़ और भी है, मैं आपको बिल्कुल स्पष्ट रूप से क्लियर कर देता हूँ, जितने भी बच्चे जो Ukraine या अदर कंट्रीज़ में जाते हैं, वहाँ पर इंडिया के अकॉर्डिंग बजट सस्ता है, मतलब वहाँ पर पढ़ाई कम बजट में होती है और कम पैसों में होती है। जो बच्चे यहाँ प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन नहीं ले पाते लेकिन नीट क्वालिफाइड होते हैं, वो एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए एक वहाँ उनको ऑप्शन मिल जाता है वहाँ पर बच्चों को स्टडी कराने के लिए। जी
देखिए तो सर वही तो कह रहा हूँ कि सरकार को ऐसे, जैसे इंजीनियर कॉलेज की बात करें, आज से 20-30 साल पहले इंजीनियर की बहुत डिमांड थी, आज पिछले अब तो थोड़ा 2-3 साल से स्कोप और कम हो गया, लेकिन इतनी भरमार है, हर गली गली में उसकी कॉलेज है इंजीनियरिंग की, तो ऐसे प्राइवेट कॉलेज नहीं खोली जा सकती थी सरकार चाहती तो?
जी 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 जी। नहीं, देखिए, ये तो हमारे मोदी साहब ने कहा है कि हम यहाँ इंडिया में जो प्राइवेट कॉलेजेस है उनकी संख्या बढ़ाएंगे, गवर्नमेंट कॉलेजेस की संख्या बढ़ाएंगे, लेकिन आप समझ सकते हैं कि इन सब चीज़ों के लिए टाइम चाहिए होता है। अगर कोई भी आप किसी भी चीज़ का कोई निर्माण करते हैं, कोई संस्था बनाते हैं या नए मेडिकल कॉलेजेस बनाते हैं, उसके लिए समय तो चाहिए ना। लेकिन हमारी सिचुएशन करंट है, हमारे बच्चे वार सिचुएशन से आए हैं, तो इनको तो अभी ही इस वक्त एडमिशन की आवश्यकता है, क्योंकि इनका फ्यूचर तो खतरे में है।
वो तो ठीक है, आपने कहा है बिल्कुल सही, होना भी चाहिए, लेकिन मेरा सवाल ये था, आपने शायद उसका घुमा दिया।
जी।
मौजूदा जो शिक्षा व्यवस्था है, चाहे जैसे मान के चलो बेरोजगारी दर देख लीजिए, अभी आपने बोला कि अदर स्टेट में, अदर कंट्रीज में अपने इंडिया के student जाते हैं, लेकिन वहाँ से आने के बाद में प्रैक्टिस तो तब कर पाएंगे जो यहाँ पे आके टेस्ट दे लेंगे। उसका जो रेशियो है, अभी मैं मध्य प्रदेश से मैं आपको बता दूँ, मध्य प्रदेश में तीन परसेंट लोग उसको क्वालिफाइड कर पाएँ, तो फिर क्या मतलब की रहेगी ये डिग्री?
देखिए, ऐसा है, ये जो डिग्रीज होती है ना, ये एमबीबीएस को की मैं स्पेशलाइजेशन की बात कर रहा हूँ, जितने भी बच्चे हैं ये सारे पढ़ाई में सीरियस ही होते हैं। ऐसा नहीं है कि बच्चे क्वालिफाइड नहीं कर पाते, ये बच्चे नीट क्वालिफाइड करके गए हैं, अच्छी मार्किंग से वहाँ पर गए हैं। मोस्टली मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूँ, वहाँ पर जाने का ज़्यादातर उद्देश्य यही होता है कि हम लोग जो है मिडिल क्लास फैमिली से और हम यहाँ अफोर्ड नहीं कर पाते, ठीक। और ऐसा कुछ नहीं है, मैं अगर अपने बच्चों की बात करूं, अगर वो जब उनका वक्त आएगा एफएमजी क्लियर करने के लिए, जब वो एग्ज़ाम देंगे तो वो मैं हंड्रेड परसेंट कन्फर्मली कह सकता हूं वो सारे क्वालिफाइड ही होंगे, क्योंकि जी।
ठीक है, हम एक मतलब एक कारण ऐसा बताइए कि जो मतलब हमारे छात्र, एक कारण तो आपने बता दी कि सस्ती फीस है, चलो वो भी मान लेते हैं, इसके अलावा और कोई कारण है जिसके अपने student को विदेश के लिए पलायन करना पड़ रहा है पढ़ने के लिए खासकर?
जी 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 जी। देखिए, यहाँ पर सीटें बहुत ज़्यादा नहीं हैं इंडिया में, ऑलमोस्ट एट्टी थाउजेंड सीटें हैं और हमारे यहाँ पर अगर एक एटी थाउजेंड अगर डबल भी होती है तो तभी भी आपको पता है कि इंडिया में डॉक्टर की बहुत ज़्यादा कमी है। तो ये सीटें बढ़ाए जाने की तो पहले ही ज़रूरत थी, कॉलेजेस, मेडिकल कॉलेजेस भी बढ़ाए जाने की ज़रूरत थी। तो ये सब चीज़ें अगर तीन से चार साल में सारी चीज़ें बढ़ा दी जाती हैं तो सारी चीज़ें धीरे धीरे एडजस्ट हो जाएंगी, इंडिया में डॉक्टरों की कमी है वो पूरी हो जाएगी। जी।
ऐसा सुनने में आया तमाम मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, जैसे हमारे छात्र की Ukraine में जान गई गोली लगने से, हाँ गोली लगने से गई थी जब लाइन में लगे हुए थे, तो उनके जो पेरेंट्स हैं उनका कहना था कि आरक्षण की वजह से हमारे बेटे की जान गई।
हम्म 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 जी जी। आरक्षण मीन्स आरक्षण मीन्स
मतलब यहाँ की जो कम्युनिटी है S C S T O B C को जो यहाँ पे सीट लेने के लिए रिजर्वेशन मिलता है, उसकी कारण अगर रिजर्वेशन न होता तो विदेश नहीं जाना पड़ता है।
हम्म हम्म।
इस बात से कितना मतलब आप ताल्लुक़ रखते हैं?
देखिए, ये एक अलग मुद्दा है, इस मुद्दे पर अगर हम ना बात करें तो वो ज़्यादा अच्छा है। आज जो हमारा टॉपिक है, हमारा टॉपिक यही है कि हम अपने बच्चों को जो है, अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए एक रिक्वेस्ट भेज रहे हैं, मोदी साहब से गुजारिश कर रहे हैं कि जितने बच्चे Ukraine रिटर्न है उनका इंडिया में एडमिशन ही करवाया जाए।
जी सर, शुक्रिया। और भी लोग ये थे Ukraine जो पढ़ रहे हैं छात्र, जो मेडिकल की पढ़ाई कर रहे थे, उनके उनके पेरेंट्स ने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया है कि उनके बच्चों को आने, उनके भविष्य को देखते हुए सरकार कॉलेज में एडमिशन का दाखिला कराए और उनके लिए सीट आरक्षित की जाए। अब सरकार कितना इन पर ध्यान देती है, क्योंकि एक तरफ ये इस बात से संतुष्ट हैं कि मोदी सरकार अच्छा काम कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ ये मांग भी कर रहे हैं। तो आप देखते रहिए JANHIT AWAZ। नमस्कार।